malai sandwich बनाने के लिए इन वेजिटेबल्स को आपस में अच्छे से बारीक चॉप कर लीजिए। इन सभी वेजिटेबल्स को अच्छे से चॉप करने के बाद एक बाउल में निकाल लीजिए और इस बाउल में अपने स्वाद के अनुसार दो छोटी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, दो छोटी चम्मच काली मिर्ची का पाउडर और एक छोटा चम्मच जीरा डालकर मिला दीजिए। अब इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए और इन सभी वेजिटेबल को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इनको मिक्स करने के बाद इसमें तीन बड़े चम्मच मलाई डाल दीजिए। अब इन सभी वेजिटेबल्स को मलाई के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद एक ब्रेड का स्लाइस लीजिए। उस ब्रेड के स्लाइस पर इस ब्रेड को, इस स्प्रेड को फैला दीजिए। इसको अच्छे से स्प्रेड करने के बाद दूसरी ब्रेड से इसको कवर कर दीजिए। दूसरी ब्रेड से इसको कवर करने के बाद एक तवा लीजिए और उस तवे को सिम पर करके इस ब्रेड पर दोनों तरफ़ से घी या बटर अच्छे से लगा दीजिए। दोनों तरफ़ से घी या बटर लगाने के बाद ब्रेड कुछ इस तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। अब एक सर्विंग प्लेट में इसको निकाल लीजिए।